नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे सिंधी सीखें यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। देखिए, हम एक बार और आप लोगों के लिए आभार व्यक्त करते हैं कि आप लोग हमारा बहुत सहयोग किए, हमारे चैनल को बहुत सब्सक्राइब मिला, लाइक भी मिला, कमेंट भी मिला। एक बार और हम कहेंगे आपसे कि वीडियो यदि अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अपने दोस्तों से भी कराएंगे, अन्य लोगों के पास शेयर करेंगे और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि वीडियो कैसा लगा। यदि कोई वीडियो जिसमें मान लीजिए हमारे प्लेलिस्ट में नहीं है तो आप निसंकोच कह सकते हैं हमारे आ, उसमें कमेंट बॉक्स में कि आप इस चैप्टर का वीडियो डाल दीजिए। हम लोग बिल्कुल प्रयास करेंगे कि आप लोगों को वो चैप्टर तुरंत उपलब्ध कराएंगे। देखिए, हम लोग पढ़ रहे थे कल वाक्य, और वाक्य में जो हम आज वाक्य पढ़ा रहे हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो प्रत्येक एग्जाम में आते हैं वो वाक्य हैं सरल, सरल इसको साधारण भी कहते हैं, सरल या साधारण वाक्य। दूसरा संयुक्त और तीसरा मिश्र या मिश्रित। तो देखेंगे आज हम लोग इसी को पढ़ने वाले हैं, सरल या साधारण वाक्य, दूसरा संयुक्त वाक्य और तीसरा मिश्र वाक्य। ये आपके रचना के आधार पर वाक्य के भेद हैं। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद, सरल, संयुक्त और मिश्र होते हैं। देखिए, हम पढ़ाए थे आपको वाक्य के अंग, वाक्य के अंग, और उसमें हम बताए थे कि वाक्य के दो अंग होते हैं, एक उद्देश्य होता है, उद्देश्य, और दूसरा विधेय होता है। एक उद्देश्य और दूसरा विधेय। देखिए, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, उद्देश्य जिसके बारे में कहा जाए, विधेय मतलब जो कुछ कहा जाए, तो वही सरल वाक्य होता है। देखिए, हम जो आपको परिभाषा देंगे वो लगभग बुक में भी नहीं मिलेगी और उदाहरण में आपको बिल्कुल पता चल जाएगा। देखिए, सरल वाक्य की परिभाषा देते हैं कि जिस वाक्य में एक उद्देश्य और एक विधेय हो, यानी जिस वाक्य में उद्देश्य और विधेय हो उन्हें हम सरल वाक्य कहते हैं। जैसे मान लीजिए हम कह दे राम पुस्तक पढ़ता है। अब देखिए सिंपल हम लोग पढ़े हैं, उद्देश्य क्या होगा तो राम होगा, विधेय क्या होगा पुस्तक पढ़ता है। यानी इस वाक्य में एक उद्देश्य और एक, एक विधेय है, इसलिए वाक्य सरल वाक्य कहलाता है। देखिए परिभाषा लिखेंगे नहीं, ऐसे बता दे रहे हैं। देखिए एक उद्देश्य का अनेक विधेयों से समान संबंध होता है तो भी वाक्य सरल होता है। जैसे मान लीजिए हम कह दें माता, बहुत पूछा जाता है ये, माता पिता पार्क में बैठे हैं, माता पिता पार्क में बैठे हैं। अब देखिए इसमें माता और पिता दो उद्देश्य हैं और एक विधेय है, तो यानी अनेक उद्देश्यों का एक विधेयों से समान संबंध होता है तो भी उस वाक्य को सरल वाक्य कहते हैं। यानी ये भी वाक्य सरल है और ये भी वाक्य सरल है। एक और परिभाषा छोटी सी देंगे, अनेक उद्देश्यों का अनेक विधेयों से समान संबंध होता है उस वाक्य को भी हम कहते हैं सरल। अब जैसे मान लीजिए अनेक उद्देश्य में हम लिख दें राम, श्याम, रीता, बढ़ा सकते हैं तमाम नाम, रीता, सीता, गीता, एक साथ, एक साथ खेलते कूदते नाचते गाते पढ़ने जाते हैं, पढ़ने जाते हैं। अब देखिए इसमें उद्देश्य और विधेय की पहचान करें तो देखिए एक उद्देश्य, ये एक और उद्देश्य, एक और उद्देश्य, एक और उद्देश्य, एक उद्देश्य, यानी पांच उद्देश्य हैं ये। अब विधेय काउंट करेंगे तो देखिए खेलते कूदते नाचते गाते पढ़ने जाते हैं, यानी अब इसको गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छह, यानी इसमें देखा जाए तो पांच उद्देश्य और छह विधेय हैं। हमने आपको बता दिया कि एक उद्देश्य या अनेक उद्देश्य का अनेक उद्देश्य विधेयों से समान संबंध होता है उस वाक्य को भी सरल कहते हैं। अनेक उद्देश्यों का एक विधेय से समान संबंध होता है तो भी वाक्य सरल होता है, और एक उद्देश्य और एक विधेय होते हैं तो वाक्य भी सरल होता है। ऐसा आपको किसी भी यूट्यूब पे नहीं मिलेगा और कोई किसी बुक में भी नहीं मिलेगा, ये हमारा दावा है। आगे चलते हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये सरल या साधारण वाक्य समझ में आया। देखिए एक हम आपको और तरीका बता दे रहे हैं, जैसे हम आपको पढ़ाए हैं समुच्चय बोधक अव्यय, यानी जिस वाक्य में या अथवा और किंतु परंतु तथा पर वरन बल्कि, यानी समुच्चय बोधक वाक्य शब्द नहीं होते हैं, वो वाक्य होता है सरल। देखिए इसमें कहीं या अथवा और परंतु किंतु नहीं है, इसमें भी कहीं या अथवा और किंतु परंतु कुछ भी नहीं है, माने समुच्चय बोधक अव्यय नहीं हो, वह वाक्य होता है सरल। हम विश्वास करते हैं कि ये चीजें आपको अच्छे से समझ में आई हो। दूसरा वाक्य देखा जाए देखिए ये टॉपिक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। देखिए संयुक्त वाक्य हम पढ़ेंगे तो संयुक्त वाक्य में दो साधारण वाक्य, दो साधारण वाक्य किसी समानाधिकरण समुच्चय बोधक, समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। अब समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय होता क्या है, तो देखिए या होगा और, किंतु, परंतु, अथवा, व, चाहे इत्यादि। देखिए इनसे दो सरल वाक्य जुड़े हो, दो साधारण वाक्य जुड़े हो तो वह वाक्य संयुक्त वाक्य कहलाता है। जैसे मान लीजिए हम एक उदाहरण दिखाते हैं, इसको मिटा रहे हैं, एक उदाहरण दिखाते हैं आपको, राम और श्याम भाई हैं। अब देखिए ये समुच्चय बोधक अव्यय आपका आ गया, ये आपके सामने और, तो ये और क्या किया, राम को और श्याम को दोनों को जोड़ दिया, तो यह वाक्य, ऐसा वाक्य संयुक्त वाक्य कहलाता है। एक और देख लीजिए, जैसे मान लीजिए कोई ठेला विक्रेता है, फल बेच रहा है, तो वह कह रहा है चाहे केला ले लो, लॉकडाउन का यही सहारा है, चाहे केला ले लो, ले लो, चाहे सेब। देखिए सेब नहीं होता है, शुद्ध शब्द सेब होता है। अब यहां भी देखिए ये आपके समुच्चय बोधक है, चाहे चाहे, यानी चाहे क्या किया, जोड़ा है। यदि हम इन चाहे को मिटा के एक बार देखें, अब पढ़ें तो केला ले लो सेब, बिल्कुल जुड़ा नहीं है वाक्य। तो यानी शब्दों, पदों तथा वाक्यों को जोड़ने वाले अव्यय हम आपको पहले भी पढ़ा चुके हैं, समुच्चय बोधक अव्यय होते हैं। और देखिए जब दो वाक्य किसी समान अधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय या अथवा किंतु परंतु पर वरन तथा बल्कि इत्यादि से जुड़े होते हैं तो उसी वाक्य को हम संयुक्त वाक्य बोलते हैं। आगे चलते हैं हम आपको लेके मिश्र वाक्य, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक बार आप देखेंगे कभी नहीं भूलेंगे। मिश्र वाक्य को मिश्रित वाक्य भी कहते हैं। और देखिए जब प्रधान या आश्रित उपवाक्य, प्रधान या आश्रित उपवाक्य आश्रित उपवाक्य किसी व्याधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय, जैसे यदि आ एक तरफ हो जाता है तो, यानी ये दोनों आते हैं, जब, तब, कि, ताकि, पर इत्यादि। जो सो भी आता है, देखते रहेंगे, जो सो, यानी ये दो समुच्चय बोधक अव्यय यदि हो तो मान लीजिएगा कि आपका वो मिश्र या मिश्रित वाक्य होगा। देखिए यदि हम कहें यदि वह आए तो मैं जाऊं, अब देख लीजिए कह रहा है कि यदि वह आए तो मैं जाऊं, यानी इसमें यदि और ये तो, देखिए समुच्चय बोधक अव्यय ये हैं, तो इस तरह से ये जोड़ी वाला, इसको हम कह सकते हैं जोड़ी, जोड़ी वाले अव्यय से जो जुड़ा है जो सो, यद्यप तथापि, देखिए यदि तो, जब तब, जो सो, यद्यप तथापि, इस तरह से जोड़ी वाले जो वाक्य जुड़े होंगे तो वह निसंकोच मिश्र या मिश्रित वाक्य होगा। तो ये जोड़ी वाला आप देखिएगा और तुरंत मार दीजिएगा मिश्र वाक्य, कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे देखिए एक और हम सेंटेंस लिख दे रहे हैं, रवि ने बताया कि आज विद्यालय बंद रहेगा, आज विद्यालय बंद रहेगा। देखिए रवि ने बताया कि, ये की क्या किया, जोड़ दिया। अब ये की जोड़ दिया, देखिएगा अब ये कहने वाला कौन है, रवि बता रहा है। क्या बता रहा है, आज विद्यालय बंद रहेगा। तो ये आपका प्रधान उपवाक्य है और ये आपका आश्रित उपवाक्य है और ये आपका समुच्चय बोधक अव्यय है, यानी ये जोड़ दिया दो प्रधान या आश्रित उपवाक्यों को, तो इस तरह का वाक्य आपका, अ, मिश्र या मिश्रित वाक्य होगा। देखिए इससे बाहर आपके क्वेश्चन नहीं जाएंगे, चाहे वो टेट हो, लेखपाल हो या यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू जो भी वैकेंसियां आती हैं उसमें इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे। यदि इतना पढ़ाने के बाद भी आपको किसी में कहीं से भी कोई दिक्कत है तो आप निसंकोच हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, और अन्य कोई चीज़ें आपको समझ ना-, नहीं आ रही हो तो उसका भी आप वो कमेंट बॉक्स में करेंगे, ताकि हम उसका एक व्यवस्थित वीडियो आपको दे सकें अपने माध्यम से। अब देखिए दो मिनट हम आपका और समय लेंगे। कुल मिला के सीधा सा अर्थ ये है भोजपुरी में कि जौने वाक्य में कुछ जोड़ले ना रही या अथवा किंतु परंतु ना जुड़ल रही सरल, आ जौने वाक्य में और या अथवा किंतु व इत्यादि जुड़ा होगा, वो आपका संयुक्त वाक्य होगा। वो संयुक्त वाक्य होई। आ ओकरा बाद से मिश्र या मिश्रित वाक्य होई, जौना वाक्य में है जोड़ी रही, यदि होके तो होके, जब होके तब होके, जो होके सो होके, यद्यपि हो तथापि हो, और कि ताकि पर यानी अर्थात मानो होई, वो मिश्र या मिश्रित वाक्य होई। आपके क्वेश्चन में किसी भी प्रैक्टिस सेट को उठाएंगे तो यही आते ही हैं मिश्र वाक्य वाले, यदि तो, जो सो, जब तप, यद्यप तथापि, तो देख लीजिएगा मिश्र वाक्य। और बिल्कुल हम उम्मीद करते हैं कि इससे क्वेश्चन आपके गलत नहीं होंगे। इसी के साथ यदि हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक करेंगे, हमारे वीडियो को लाइक करेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अन्य लोगों के पास भी शेयर करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।